किसान साथियों, मैं Raman Tyagi आप सभी का अभिनंदन करता हूं रविजोन फार्म फ्रेंड में। साथियों, आज मैं आपको एक ऐसे किसान से मिलाऊंगा जो अपने घर के पीछे जो उन्होंने एक छोटा सा गार्डन बनाया हुआ है, उसमें वो anjeer ki kheti कर रहे हैं और उन्होंने मात्र 15 से 20 पेड़ लगाए हुए हैं और वो सालाना उन 15 से 20 पेड़ों से 1.5 लाख रुपए की कमाई कर रहे हैं। तो चलिए जानते हैं उनसे कैसे anjeer ki kheti कर सकते हैं। अगर सूरज के तरह जलना है तो रोज उगना पड़ेगा। ताऊ जी, आपका स्वागत है हमारे रविजोन फार्म फ्रेंड में।
आपका भी स्वागत है
जो सामने से किसान भाई देख रहे हैं उन्हें आप अपना एक बार छोटा सा परिचय दीजिए।
जी। मैं सूबेदार जगदीश सिंह चौहान
जी,
बहादुरगढ़ जनपद हापुड़ से हूँ
जी। तो ताऊ जी, आप जो ये anjeer ki kheti कर रहे हैं, लोग खेती करते हैं खेतों में, आप खेती कर रहे हो अपने आंगन में जो आपने किचन गार्डन तैयार कर रखा है उसके अंदर, तो आप कितने टाइम से कर रहे हैं इसको?
जी, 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 जी। देखिए, ये मेरा बैकयार्ड है और मैं इसमें जो है पाँच साल से जो खेती कर रहा हूँ और इसके अलावा जो है लगभग सात आठ साल से जो है मैं इसी में जो है आपकी बटन मशरूम, ओस्टर मशरूम और मिल्की मशरूम उसकी भी करता हूँ।
जी। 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 जी।
इस समय जो है मिल्की और ओस्टर मशरूम जो है चल रही है।
अच्छा, तो जैसे आपने जो anjeer के पेड़ लगाए हुए हैं, ये लगभग कितने पेड़ हैं आपके यहाँ पर?
जी जी। देखिए, मेरे पास में लगभग बीस पेड़ तो ये हैं और पौध मैंने तैयार की हुई है।
अच्छा। जी।
पौध मेरी जो है नेशनल लेवल पर जो है जा भी रही है, लोग बाग इसको पसंद कर रहे हैं।
जी।
अब मेरे यहाँ से आपके केरला से, अखनूर से, आसाम से, झारखंड से लोगों ने लिया है और उनको पसंद भी किया है।
जी। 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 अच्छा, तो आप जैसे इसकी खेती कर रहे हैं अपने यहाँ पर बैकयार्ड में, तो इसके बारे में थोड़ा सा जानकारी दीजिए, कैसी खेती है, आपको कैसा एक्सपीरियंस अब तक इसका समझ में आया कि भाई लोग अगर इसकी खेती करें anjeer की तो कैसा रहेगा?
जी। देखिए, anjeer जो है इसके अंदर बहुत अच्छे न्यूट्रिएंट होते हैं, जैसे कि मशरूम में होते हैं, इसी तरीके से इसमें मैग्नीशियम, इसमें जो फास्फोरस, इसमें आपको कैल्शियम और आयरन, पोटेशियम ये भरपूर मात्रा में है।
जी। जी। ठीक है जी।
फाइबर भी इसके अंदर जो भरपूर मात्रा में पाया जाता है। तो ये शरीर के लिए जो है बहुत अच्छी चीज़ है।
जी।
और हम जो यहाँ काम करते हैं ये जो है बिल्कुल नेचुरल तरीके से करते हैं। इसके अंदर जो है कोई भी केमिकल या पेस्टिसाइड का हम प्रयोग नहीं करते हैं।
ठीक है जी। तो इसका पौधा कब लगाया जाता है?
इसका पौधा जो है देखिए नवंबर के महीने में हम इसकी जो है तैयार करते हैं नर्सरी के लिए। इसकी जो कलम होती हैं उनको हम लगाते हैं और उसके बाद में ये फरवरी में जो है इसमें फरवरी मार्च में जो है इसमें पत्तियां निकलनी शुरू हो जाती हैं और ये जो है लगभग एक महीने के अंदर ही जो है ये परिपक्व हो जाता है और ये जो है पौधा लगने के लायक हो जाता है।
जी। जी। और अगर हम बात करें इसके फल की, तो फल कितने टाइम बाद में आना शुरू होता है?
जी। देखिए, ये बात आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन किया है। बहुत से तो बोलते हैं कि ये साल भर के बाद या दो साल के बाद मेरे यहाँ anjeer आती है, लेकिन मेरा एक ऐसा है ये जो पौध है मेरे पास में, पेड़ जो मेरे पास में, नर्सरी जो मैं तैयार कर रहा हूँ कि आप यकीन नहीं करेंगे कि ये सामने देखिए मेरी जो है तीन महीने पुरानी जो है मैंने कलम तैयार की है और इसके अंदर anjeer आ रही है।
जी। जी। अच्छा, तो मतलब तीन महीने के अंदर ही आपके पेड़ पे आ जाती है।
जी, तीन महीने के अंदर इस पे आना शुरू हो गया है।
ठीक है। और इसकी जो हम एक लास्ट मतलब एज की बात करें पौधे की या पेड़ की, तो कितने टाइम तक चलेगा एक पेड़?
जी, अगर इसका मेंटेन आप ठीक से करते रहेंगे तो ये पचासों वर्ष पौधा चलता है।
जी। अच्छा।
जी हाँ, और एक और खूबी है इसमें, जितना आप इसकी प्रूनिंग करेंगे हर साल उतना ही ये फैलेगा, उतना ही इसमें फल ज्यादा आएगा।
जी। अच्छा, तो जैसे इसकी प्रोडक्शन की बात करें, लगभग हमारा पौधा एक साल, दो साल, तीन साल का हो गया, उसके बाद में लगभग एक पेड़ पे कितनी प्रोडक्शन हो जाती है इसकी anjeer की?
जी जी। देखिए, एक पेड़ पर कम से कम जो है, ये एक्चुअल क्या होता है कि अप्रैल से शुरू हो जाती हैं इसमें anjeer आनी और मई, जून, जुलाई, अगस्त, ये पांच महीने जो है अंजीरों से लदा होता है।
जी। अच्छा।
जो ये पकनी शुरू जो होती हैं ये हो जाती हैं आपके जून के फर्स्ट वीक से शुरू हो जाती हैं पकनी है, और ये जो है अगस्त तक जो है पकेंगी।
जी। ठीक है।
जब टेम्परेचर डाउन हो जाएगा उसके बाद में ये आती रहेंगी anjeer, लेकिन ये पक नहीं हो, पकती नहीं है फिर।
जी। हम्म। अच्छा।
तो उसको हम सब्जी के रूप में भी इसको हम बेच सकते हैं मार्केट में।
ठीक है।
सब्जी इसकी बहुत अच्छी बनती है जो कि कच्ची anjeer होती है।
जी।
और उससे पहले की जो है ये एक पेड़ के ऊपर कम से कम कम से कम जो है एक कुंटल जो है anjeer पैदा कर सकता है, अगर तीन साल पुराना हमारा पेड़ है तो।
अच्छा, अभी जैसे आपके यहाँ पे काफ़ी सारे पेड़ लगे हुए हैं आपके आंगन में, तो अभी आपकी कितनी प्रोडक्शन हो रही है डेली की?
जी। देखिए, मेरे जो है छोटे बड़े पेड़ हैं, तो इसमें करीब करीब जो है पचास किलो anjeer मेरी रोजाना की निकल जाती है।
जी। निकल जाती है।
जी।
तो आप इसे मार्केट में लेके जाते हैं तो वहाँ प्रॉब्लम तो नहीं आती बेचने में?
नहीं जी, कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। मार्केट में जो है हम इसका जो पैनेट होते हैं, जैसे कि मशरूम को हम पैक करते हैं, इसी तरीके से इसमें जितने भी पीस आते हैं, छः पीस आए, सात पीस आए, उनको रख के और लगभग वो 200 ग्राम के आसपास होता है, 200 से कम भी हो सकता है, लेकिन उसमें हम ज़बरदस्ती नहीं करते हैं।
जी। जी। ठीक है।
उनको सीधा सीधा रखा और जो उसको रैपिंग द्वारा जो है इसको हमने तैयार कर लिया, वो जो है हमारा पचास रुपये चालीस रुपये का बड़े आराम से चला जाता है।
हम्म। अच्छा, तो ये मंडी के आप बता रहे हैं या कस्टमर वाले रेट बता रहे हैं?
जी, मैं मंडी की बात बता रहा हूँ।
अच्छा, मंडी का रेट है ये।
जी जी जी।
अगर हम बात करें इसे कैसी मिट्टी चाहिए?
देखिए, ये किसी भी कैसी भी प्रकार की मिट्टी हो, सिर्फ जो है इसमें पानी का भराव नहीं होना चाहिए, ढलान नुमा होना चाहिए, उसमें ये पैदा हो जाता है बड़े आराम
हम्म। अच्छा, ठीक है। और जैसे आपने प्रूनिंग की बात की थी, तो प्रूनिंग किस तरीके से की जाती है?
जी।
क्या पेड़ को पूरा ऊपर से काट दिया जाता है या उसको गोल बनाया जाता है?
देखिए, इसकी जो शाखाएं होती हैं तीन से पाँच जो उसकी सेंटीमीटर की जो होती हैं, उन शाखाओं को आप काट दीजिए।
जी। ठीक है जी।
तो उससे क्या होगा कि उसमें नई नई फुटेर होंगी और उसमें जो जहाँ वी टाइप है ना, आप वहां से काटिए, तो उससे क्या होगा कि ये इधर भी निकलेंगे इधर भी निकलेंगी, तो ये बहुत ज़्यादा फैल जाता है, घनिष्ठ हो जाता है।
ठीक है जी। अच्छा, ठीक है
और उनमें हर एक में जो है आपको anjeer लदी हुई, जैसे कि आप यहाँ भी देख रहे हैं, इस तरीके से आपको नजर आएंगे।
जी। जी जी। तो आप सालाना कितनी कमाई कर लेते हैं पंद्रह से बीस पेड़ों से अपने यहाँ पर?
देखिए, मैं इससे अपने बैकयार्ड से जो है लगभग जो है एक से लेकर और डेढ़ लाख रुपए तक कमा लेता हूँ आराम से।
आराम से। पानी आप इसको कितने बार देना होता है?
पानी तो देखो उसको बहुत कम लगता है anjeer को, ज़्यादा पानी की आवश्यकता नहीं होती है।
जी।
लेकिन जैसे anjeer हम तोड़ते हैं उससे पहले हम क्या काम करते हैं कि फवारा लेकर दो मिनट में जो है इनमें सब पे मार देते हैं ऊपर से।
ठीक है।
तो उससे क्या है कि इनके जो anjeer जो होती हैं वो साफ भी हो जाती हैं, जो डस्ट वगैरह जमी होगी, और पेड़ों को हल्का फुल्का पानी भी मिल जाता है।
जी। हम्म। अच्छा, जैसे इसकी एक और प्रक्रिया होती है कि इसकी anjeer के हम ड्राई फ्रूट्स में भी यूज़ होता है, तो उसको अगर हम आगे बेचें करके तो वो कैसा रहेगा?
जी। जी। देखिए, मेरे यहाँ से ड्राई फ्रूट में भी जा रही हैं anjeer, लोग वाग पसंद कर रहे हैं।
जी।
जो बाजार की जो anjeer होती है, जो कि कंपनियां बनाती हैं, उनमें जो है मिठास ज़्यादा होती है।
जी। हम्म।
उसका कारण कुछ और होता है, मैं किसी की बुराई नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि उसके अंदर जो है कुछ केमिकल्स और कुछ जो है उसमें जो शुगर वगैरह है उसका लेवल उसको बढ़ा देते हैं।
जी। अच्छा।
लेकिन मेरे यहाँ पर ऐसा नहीं है।
जी।
आप यहाँ से मेरी anjeer खाकर देखिए, बहुत ही आपको मीठी जैसे रसगुल्ला मुंह में घुल जाता है, इस तरीके से घुलेगी।
जी।
तो मैं इसके तीन विकल्प लेकर चला हूँ।
हम्म।
एक तो इसको फ्रेश anjeer जो पक जाती है उसको मार्केट में पहुंचाता हूँ या अपने ग्राहकों को देता हूँ डायरेक्ट।
ठीक है जी।
दूसरा जो है मैं इसका पाउडर बनाता हूँ।
जी।
पाउडर बनाने का विकल्प ये है कि मैं इसके जो है चिप्स काट लेता हूँ और चिप्स काट के उनको जो है बिल्कुल पकी हुई होती हैं, रस भरी होती हैं, ना तो उनका रस कहीं निकलता है, सीधा उसको जो है सनलाइट में उनको सुखा के और उनको जो है फिर पाउडर फॉर्म में चेंज कर देते हैं।
जी। हम्म। हम्म। अच्छा।
वो ऐसा लगता है कि जैसे कि कितना मीठा और एकदम रसीला, बहुत स्वादिष्ट होता है वो।
जी।
वो सालों साल चल जाता है, वो खराब होने का भी इसमें चांस नहीं होता है।
तो सामने से जो किसान भाई
दूसरा जो है, ये जो मैंने बताया था कि जो मार्केट में मिलती है वो ड्राई वाली, मैं वो भी बनाता हूँ, लेकिन उसमें कुछ जो है न्यूट्रिएंट वो निकल जाते हैं।
जी। अच्छा, तो ताऊ जी सामने से जो किसान भाई देख रहे हैं उनसे आप और क्या कहना चाहेंगे अंजीर की खेती के बारे में?
जी। मैं तो यही कहना चाहूँगा अपने किसान भाइयों से कि अपनी पारंपरिक खेती को करते हुए ये जो दूसरी खेतियां हैं जैसे कि ये anjeer है, इसको भी आप अपनाएं और इसको मार्केट देखिए जो दिखता है वो बिकता है।
जी।
मेरे पास फोन आते हैं कि जी आपका आप कहाँ बेचते हैं, मार्केट क्या है।
हम्म।
भाई आप थोड़ा लगाएं और उसको थोड़े को लेकर चलें, जितनी खपत हो जाए, फिर आपको अनुभव भी होगा और आपको मार्केट भी मिलेगा।
जी। तो अगर कोई किसान भाई इसकी खेती करना चाहे और उसको इसकी स्टिक चाहिए तो वो आपसे कब संपर्क कर सकता है और कैसे ऑर्डर कर सकता है उस चीज़ के लिए?
जी। देखिए, नवंबर के महीने में हमसे संपर्क करें, हम उनको जितनी उनको स्टिक चाहिए वो स्टिक आपको छः इंच की जो है हम उनको देंगे और वो जो है उनके पास अपने घर में लगाएं, अपने नर्सरी में लगाएं और उनको जो है पौध अपने आसानी से अपने आप तैयार वो कर लेंगे।
जी। जी। जी।
रही बात पौध की, अगर किसी को पौध चाहिए तो हमारे यहाँ आकर ले जा सकते हैं।
जी।
पौध आपको महंगी पड़ेगी, आने का ट्रांसपोर्ट का काफ़ी खर्चा हो जाता है।
अच्छा, ताऊ जी आपने बहुत ही अच्छी जानकारी दी, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, आपका भी धन्यवाद।
किसान साथियों, आपने फौजी ताऊ से जाना कि anjeer ki kheti कैसे की जा सकती है और इससे कितना फ़ायदा है और कितना लाभ उठाया जा सकता है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं Raman Tyagi, Ravi zone farm friend से।